Hi everyone, this is Neha and welcome back to my channel. आज की वीडियो थोड़ी सी डिफरेंट होने वाली है क्योंकि आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कुछ अपनी ऐसी गलतियां जो मैंने अपनी शादी में की थी, लेकिन मैं चाहती हूं कि आप वो गलती अपनी शादी में ना करें क्योंकि शादी लाइफ में सिर्फ एक बार होती है और जब आप अपने इस ब्यूटीफुल मोमेंट को बाद में याद करते हैं तो आपको कहीं ना कहीं रिग्रेट होता है कि काश मुझे ये बातें किसी ने बता दी होती तो मेरी शादी थोड़ी सी और स्पेशल हो जाती। क्योंकि मेरी शादी काफ़ी जल्दबाजी में हुई थी तो मुझे ये सारी चीज़ें बताने वाला कोई भी नहीं था एंड मुझे कोई इस तरह की वीडियो भी नहीं मिली कि जिसमें मुझे ये सारी बातें कोई बता देता। तो मैंने सोचा क्यों नहीं मैं आने वाले wedding सीजन के लिए आप लोगों को प्रिपेयर कर दूं कि आपको कौन कौन सी मिस्टेक नहीं करनी चाहिए। तो बिना किसी देरी के let's begin with the video. मैं सबसे पहले स्टार्ट करूंगी ऑफ कोर्स लहंगा से, क्योंकि शादियों में आप ज़रूर चाहेंगे कि आपका लहंगा बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगे, आप दुनिया की सबसे सुंदर लड़की लगे। हर लड़की यही चाहती है कि उसकी शादी में उसने इतना सुंदर लहंगा पहना हो एंड ऑफ कोर्स उसके साथ उसकी पिक्चर्स भी अच्छी आनी चाहिए। लेकिन मैं सच बताऊं तो मुझे ये बात बताने वाला कोई भी नहीं था। आप देख सकते हैं मैं साइड में कहीं पिक्चर लगा दूंगी। लहंगा मेरा काफ़ी ज़्यादा सुंदर था लेकिन इसमें इतना ज़्यादा बारीकी का काम था जिसे आप सामने से देखने से ही आप समझ पाएंगे कि लहंगा में इतना ज़्यादा सुंदर सा काम है एंड ये हैंड एम्ब्रॉयडर्ड है। अब आप सोच रहे होंगे कि मुझे इस लहंगा के साथ क्या प्रॉब्लम हो गया, राइट? अब मैं आपको बताती हूँ कि आप जब अपनी शादी के लिए लहंगा चूज़ करने के लिए जाएँ तो उसमें मेक श्योर करें कि आपके लहंगा में थोड़े से सॉलिड कलर्स भी इंक्लूड हो, उसमें इतना ज़्यादा भरा हुआ काम ना हो, क्योंकि ऑब्वियसली लहंगा आप सिर्फ एक बार पहनने वाले हैं, बाकी बाद में लहंगा किसी काम का नहीं रह जाता, सिर्फ रह जाती हैं उसकी मेमोरीज एंड उसकी फोटोग्राफ्स। मेरे इस लहंगा में जितना ज़्यादा सुंदर काम था लेकिन इसकी फोटोग्राफ ज़रा भी अच्छी नहीं आई। मैं सच बताऊं तो इतना ज़्यादा गोल्डन कलर का वर्क था इसमें एंड ये रेड कलर के बेस पे बना हुआ था तो इतना ज़्यादा ग्लॉसी लग रहा था। मैं सच बताऊं तो लहंगा जितना ज़्यादा सुंदर मुझे खरीदने पे लगा एंड मैं जितनी ज़्यादा एक्साइटेड हो गई थी ये लहंगा खरीदने के बाद, पिक्चर्स को देखने के बाद मैं आज उतना ही ज़्यादा रिग्रेट करती हूँ क्योंकि इसकी पिक्चर ज़रा भी सुंदर नहीं आई। हाँ, लहंगा आप इस तरीके से चूज़ कीजिए कि वो उसमें काम से ज़्यादा फोटोग्राफ उसकी अच्छी आए, ताकि आप बाद में अपने लहंगा को देख के रिग्रेट ना करें कि इसकी फोटोग्राफ्स अच्छी नहीं आई। आपके लहंगा में जितना ज़्यादा सॉलिड कलर का काम रहेगा उतना ज़्यादा लहंगा ब्यूटीफुल लगेगा, उतना ही ज़्यादा वो फोटोजेनिक भी रहेगा। आप समझ पाए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। एंड एक चीज़ और, लहंगा सिलाने से पहले कि हर किसी का बॉडी स्ट्रक्चर बिल्कुल डिफरेंट रहता है। मैं थोड़ी सी हैवी बस्टर्ड हूँ, इसलिए मुझे लहंगा हो चाहे साड़ी हो उनके ब्लाउज़ के साथ काफ़ी ज़्यादा इश्यूज मुझे फेस करने पड़ते हैं। इन लहंगास के साथ जो ब्लाउज पीसेस रिसीव होते हैं आप जानते होंगे कि उनके साथ काफ़ी ज़्यादा हैवी एम्ब्रॉयडर्ड वर्क आपको नेक पे मिल जाता है। एंड हैवी बस्टेड लेडीज़ के साथ यही प्रॉब्लम है कि उनके लिए वो जो नेक के ऊपर जो डिज़ाइन रहता है उनकी वजह से वो नेक ज़्यादा डीप नहीं कर सकती एंड लास्ट में वो लहंगे का ब्लाउज बहुत ही ज़्यादा ख़राब लगता है। इसलिए आप मेक श्योर करें कि लहंगे का ब्लाउज चाहे कितना भी सुंदर हो, अगर उसका नेक इतना ज़्यादा डीप नहीं है तो प्लीज़ आप कोई दूसरा ब्लाउज स्टिच करवा लेना, क्योंकि ऑब्वियसली शादी में जितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए लहंगा है उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए आपकी ज्वेलरी भी है। अगर आपके ब्लाउज की नेक ही इतनी ज़्यादा डीप नहीं होगी, आप कहाँ पे वो ज्वेलरी को फ्लॉन्ट करेंगे, वो बिल्कुल भी ग्रेसफुल नहीं लगती। ऐसा लगता है जैसे ब्लाउज का डिज़ाइन एंड ज्वेलरी काफ़ी ज़्यादा क्लैश कर रही है। मैं साइड में कहीं पिक्चर अटैच कर दूंगी, आप देख सकते हैं कि मैंने मेहंदी के दिन जो लहंगा पहना था वो भी काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल था। पूरे लहंगे के ऊपर काफ़ी ज़्यादा गॉर्जियस सा काम था एंड इसकी ब्लाउज भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर आई थी। उसके ऊपर फुल्ली एम्ब्रॉयडर्ड ब्लाउज था। क्योंकि वो ब्लाउज मुझ पर इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, इसलिए मैंने इसमें कुछ इस तरह का सिंपल ब्लाउज स्टिच करवा लिया था। एंड सच बताऊँ तो मुझे ये लुक बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। एक चीज़ मैं आपको लहंगे के बारे में ये बता दूँ कि आपसे शॉपकीपर बहुत बहस करेंगे कि प्लीज़ लहंगे की लेंथ को बहुत ज़्यादा छोटा मत करवाइए, इसका डिज़ाइन कट जाएगा, ऐसा होगा वैसा होगा। लेकिन ट्रस्ट मी, एक चीज़ मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ लहंगे की जो लेंथ है ना वो बहुत ही ज़्यादा हाई मत रखिए, क्योंकि जो टेलर रहते हैं ना उनको हमेशा ही ये प्रॉब्लम रहती है कि इतना ज़्यादा हैवी काम वाला लहंगा वो लोग कैसे शॉर्ट करेंगे, कहीं से डिज़ाइन कट जाएगा, कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर रहती है। अगर आपका लहंगा बिल्कुल ऐसे ज़मीन पे लोट रहा है ना तो वो बिल्कुल भी ग्रेसफुल नहीं लगता, बहुत ही ज़्यादा अजीब सा लुक देता है। इसलिए मेक श्योर करें कि टेलर आपसे कितना भी ज़्यादा रिक्वेस्ट करे लेकिन आप अपने लहंगे की लेंथ अपने अकॉर्डिंग ही रखें। एंड हील्स आप 3 इंच से ज़्यादा ना रखें शादी में, क्योंकि वो कैरी करने के लिए बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। मैं सच बताऊं तो मुझे अपनी साड़ियों की लेंथ एंड अपने लहंगे की, या मैं कोई सा भी फ्लोर लेंथ ड्रेस पहन रही हूँ, मुझे उसकी लेंथ बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आती। मैं प्रेफर करूँगी कि मेरी जो ड्रेस है वो ज़मीन से 1 इंच ऊपर ही रहे, लेकिन वो बिल्कुल ज़मीन के बराबर ना रहे या फिर ज़मीन के नीचे भी ना रहे। मुझे इस तरह की लेंथ बिल्कुल भी पसंद नहीं है एंड ट्रस्ट मी आप भी ये गलती मत कीजिएगा। मेरा नेक्स्ट पॉइंट है जो मैं मेंशन करना चाहती हूँ कि प्लीज़ आप अपने लिए एक राइट ज्वेलरी परचेज करना, क्योंकि बहुत लोग अपने फेस कट से बिल्कुल डिफरेंट ज्वेलरी परचेज कर लेते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, जैसे मेरी जो नेक है वो काफ़ी ज़्यादा कम हाइट की है, तो इसीलिए मेरा जो फेस कट है इसके ऊपर कुछ इस तरह की वी नेक नेकलेस ज़्यादा अच्छी लगती है। लेकिन मैंने अपनी शादी में कुछ ऐसा राउंड नेक वाला नेकलेस पहन लिया था, जो कि मैं सच बताऊँ तो मुझे ठीक ठाक लगा था, लेकिन बहुत ज़्यादा खास नहीं लगा। बाद में देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि हाँ, मैं कुछ दूसरा ज्वेलरी पहनती तो वो और ज़्यादा अच्छा लगता। अगर आपकी नेक लंबी है तो आप ज़रूर चोकर के साथ जा सकते हैं, लेकिन अगर आपकी नेक की लेंथ मेरी तरह शॉर्ट है तो आप वी नेक नेकलेस की तरफ जा सकते हैं। एंड अगर आपका फेस लॉन्ग है तो आप राउंड नेक नेकलेस की तरफ जा सकते हैं। अगर आपका फेस राउंड नेक है तो वी नेक नेकलेस से आपका फेस थोड़ा सा इलोंगेट हो जाता है, उस वजह से लुक काफ़ी ज़्यादा सुंदर आता है। इसलिए आप मेक श्योर करें कि आप बिल्कुल राइट ज्वेलरी परचेज करें। एंड एक चीज़ और कि मैं जानती हूँ आजकल मिक्सिंग एंड मैचिंग का कितना ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है एंड कॉन्ट्रास्ट में काफ़ी ज़्यादा ज्वेलरी चल रही है। मतलब अगर आप रेड कलर का लहंगा पहन रहे हैं तो आप ग्रीन कलर की ज्वेलरी पेयर कर सकते हैं। अगर आप कॉन्ट्रास्ट में पहनना ही चाहते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आपका लहंगा रेड कलर का है एंड अगर आप ज्वेलरी पहनना चाहते हैं ग्रीन कलर की, आप मेक श्योर करें कि कहीं ना कहीं ज्वेलरी और ड्रेस में कोई गोल्डन कलर या कोई सिल्वर कलर थोड़ा सा एलिमेंट उसमें मैचिंग रहे, ताकि आप बिल्कुल ऐसा ना लगे कि आपने बिल्कुल लेफ्ट और राइट वाला कॉम्बिनेशन आपने बना लिया है। होपफुली आप समझ पा रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। एंड ज्वेलरी से रिलेटेड मैं एक चीज़ और कहना चाहती हूँ कि आप शादी से पहले एक्स्ट्रा ज्वेलरी प्लीज़ कैरी करना ना भूलें, क्योंकि लास्ट मिनट रश इसी वजह से होता है। आप शादी के लिए जाते हैं तो वहाँ जाके मेकअप एंड हेयर स्टाइल कुछ इस तरीके से रहता है कि आपका लुक कुछ और बन के आता है, तब आपको लगता है कि काश मैंने कुछ दूसरी ज्वेलरी परचेज की होती तो ये वाला लुक ज़्यादा अच्छा आता। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि आप एक पेयर ज्वेलरी और कैरी करें अपने साथ। अगर आप एक्स्ट्रा ज्वेलरी अपने साथ कैरी नहीं करना चाहते तो मैं एक टिप आपको देना चाहती हूँ कि प्लीज़ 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 अपने पार्लर वाली से डेमो लेना ना भूलें। मैंने भी यही गलती की थी कि मैंने अपने पार्लर वाली से डेमो नहीं लिया था। उन्होंने मुझे कहा था कि शादी से एक महीने पहले आप डेमो ले सकते हैं। जब मैंने एक महीने पहले उनको कॉल किया तो उन्होंने मुझे कहा कि मैडम अभी तो शादी में एक महीना है, आप 15 दिन के बाद आके डेमो ले सकते हैं। मैंने 15 दिन की बात कही, 15 दिन के बाद मैंने उनको कॉल किया तो उन्होंने मुझे कहा कि मैडम अभी भी शादी में 15 दिन है, 7 दिन के बाद आप डेमो ले। 7 दिन के बाद मैंने उनको कॉल किया तो कहते हैं मैडम आप 2 दिन पहले भी डेमो ले सकते हैं, क्योंकि अगर मैंने 7 दिन पहले जो मैंने मेकअप किया है क्या मालूम मैं 7 दिन के बाद वो मेकअप लुक भूल जाऊँ। इतने ज़्यादा स्टूपिड मुझे रीजंस दिए गए। लेकिन मैं सच बताऊँ तो आप प्लीज़ अपना मेकअप का डेमो लेना ना भूलें। अपने साथ लहंगा, ज्वेलरी वगैरह सब कुछ कैरी करें एंड वहाँ पे जब आपका फुल मेकअप हो जाएगा एंड हेयर भी आपका डिसाइड हो जाएगा, उसके बाद आप एक बार अपनी ज्वेलरी एंड लहंगा पहन के देखें कि आपका लुक कैसा निकल के आ रहा है। अगर आपको अपनी ज्वेलरी के साथ कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप उस टाइम भी अपनी ज्वेलरी को चेंज कर सकते हैं। ट्रस्ट मी, आपको ये छोटी छोटी बातें लग रही होंगी लेकिन इससे लुक इतना ज़्यादा अच्छा आएगा एंड जब आप फ्यूचर में अपने wedding एल्बम को ओपन करके देखेंगे तो आपको बिल्कुल इस चीज़ से रिग्रेट नहीं होगा। आपको लगेगा कि हाँ, हम लोगों ने सही टाइम पे अपना डिसीजन चेंज करके बहुत अच्छा काम किया है। नेक्स्ट पॉइंट मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि आप एक एक्स्ट्रा दुपट्टा कैरी करना ना भूलें। काफ़ी सारे पार्लर वाले आपको इस तरीके से लहंगा ड्रेप करके दे देंगे कि एक ही दुपट्टा उन्होंने आपके सामने भी रख लिया एंड पीछे से उसका पल्लू आपके सर के ऊपर दे दिया। वो बिल्कुल भी ग्रेसफुल नहीं लगता है, बिल्कुल भी एलिगेंट नहीं लगता है।
मैं आपको सच बता रही हूँ कि अगर आपने इतना ज़्यादा सुंदर ब्राइडल लहंगा लिया है तो आप एक एक्स्ट्रा दुपट्टा ज़रूर कैरी करें। उससे आप एक दुपट्टा अपने शोल्डर के ऊपर कैरी कर सकते हैं एंड एक्स्ट्रा दुपट्टा आप अपने सर के ऊपर से लें, वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगेगा, बिल्कुल रॉयल लुक आता है। एक गलती मैं आपको बताना चाहती हूँ जो मैंने अपनी शादी में की थी कि मेरे बालों की लेंथ बिल्कुल स्ट्रेट है, मतलब उनमें कोई कटिंग नहीं है, सिर्फ सामने से थोड़े से ऐसे फ्रिंजेस कटे हुए हैं, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह के फ्रिंजेस कटे हुए हैं। बाकी मेरे बालों में किसी तरह का कोई मैंने आज तक यू शेप वी शेप कुछ कट नहीं करवाया। तो अगर आपके हेयर की कटिंग भी बिल्कुल मेरी तरह है तो मैं आप लोगों को रेकमेंड करूंगी कि प्लीज़ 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 आप लोग सामने से कुछ इतने लेंथ की बैंग्स कटवा लेना। उससे क्या होगा, आप मेरी पिक्चर में देख सकते हैं कि मेरा हेयर स्टाइल इतना ज़्यादा अजीब लग रहा था क्योंकि मेरे सामने से कोई भी बाल नहीं थे। इनफैक्ट मैंने गजरा भी नहीं लगाया था, इस वजह से सामने से लुक बहुत ही ज़्यादा अजीब सा आ रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे सामने से किसी चीज़ की कोई कमी रह गई है। मेरे को लास्ट मोमेंट पे पार्लर वाली ने बोला कि मैडम हम लोग आपके बाल कट कर दें क्या, लेकिन उस टाइम शादी का ओकेजन था एंड हमारे रिचुअल्स में ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा अपशगुन है कि दुल्हन के बाल वगैरह शादी के दिन काटे जाएं, बहुत ही अपशगुन माना जाता है ये, इसीलिए मैं अपने बाल नहीं कटवा पाई। एंड मैंने नकली बैंग्स भी नहीं लगवाए थे क्योंकि हमारे में ऐसी मान्यता है कि किसी के भी नकली बाल वगैरह सर के ऊपर नहीं लगाना। क्योंकि मेरे हेयर स्टाइल में काफ़ी ज़्यादा कमी थी, मैंने आपको बताया सामने से मेरे बालों में कोई बैंग्स भी नहीं थे। एंड मैंने मेरी पार्लर वाले से ये भी कहा कि ठीक है आप मेरा मेकअप करवाना चाहती हैं, लेकिन क्या मुझे एक्स्ट्रा गजरा वगैरह कुछ कैरी करना है या कुछ फ्लावर्स वगैरह कैरी करने हैं, तो उन्होंने मुझे साफ मना कर दिया। मुझे उन्होंने कहा कि नहीं मैडम हम लोग अपनी तरफ से फ्लावर्स कैरी करेंगे। लेकिन जब मैं मेकअप के लिए लॉन पहुंची तो मैंने वहाँ जाकर देखा कि वो सिर्फ रोज़ के पेटल्स लेके आई थी। मुझे समझ नहीं आया कि रोज़ तो है ही नहीं, पेटल से कितना बड़ा जूड़ा आपका बन सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा कितना फ़र्क आ सकता है। एटलीस्ट उन्होंने थोड़े से और अगर रोजेस वगैरह लगाए होते तो मेरा चेहरा और थोड़ा सा अच्छा लगता। पीछे बहुत ही ज़्यादा छोटा सा बन बनाया था एंड उसमें बहुत ज़्यादा फ्लावर्स भी नहीं थे, इस वजह से मेरा फेस काफ़ी ज़्यादा बड़ा लग रहा था। मैं सच बताऊँ तो मुझे आई मेकअप वगैरह काफ़ी अच्छा किया, लेकिन मैं सच बताऊँ तो जिस तरह का मेरा लुक निकल के आया मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। इसीलिए आप मेक श्योर करें कि आप अपने साथ कुछ एक्स्ट्रा रोजेस वगैरह कुछ कैरी कर लें या आप गजरा भी कैरी कर सकते हैं। अब लास्ट में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों को बताने वाली हूँ, प्लीज़ इस चीज़ को ध्यान से सुनना, क्योंकि मेरी शादी इतनी ज़्यादा रश में हुई और मुझे मुश्किल से 2 महीने का ही टाइम था मेरी प्री wedding एंड wedding वगैरह के लिए। तो मैंने पहले महीने में फुल बॉडी वैक्स नहीं करवाया। मैंने सोचा अच्छे से हेयर ग्रोथ आएगी उसके बाद ही मैं वैक्सिंग वगैरह के लिए शादी से पहले ही करवा लूँगी। एंड मुझे इस चीज़ का कोई आइडिया नहीं था, मैंने पहले बिल्कुल भी बॉडी वैक्सिंग नहीं करवाई थी। हाँ, हाथ और पैर मैंने वैक्सिंग करवाई थी, लेकिन फुल बॉडी वैक्स मैंने कभी नहीं करवाई। शादी के 2 दिन पहले जब मैंने अपनी फुल बॉडी वैक्सिंग करवाई तो मेरी पूरी बॉडी के ऊपर रेड रेड कलर के बम्प्स आ गए, स्किन बहुत ही ज़्यादा इची हो गई मेरी, काफ़ी ज़्यादा रैशेज़ हो गए थे। मुझे बॉडी वैक्सिंग ज़रा भी सूट नहीं हुई। अगर आप body waxing, full body waxing अगर आप कराने की सोच रहे हैं तो प्लीज़ आप 2 महीने पहले ज़रूर एक बार ट्राई करके देख लेना कि आपको ये चीज़ सूट होती है कि नहीं होती, क्योंकि हर किसी को फुल बॉडी वैक्स सूट नहीं होती है। एंड एक चीज़ और कि अगर आप अपनी बॉडी ब्लीचिंग या डिटैनिंग वगैरह अगर करवाना चाहते हैं, अगर आपको वो सूट हो रहा है तो आप प्लीज़ 2 या 3 दिन पहले करवाइए अपनी शादी से, क्योंकि जब हल्दी रहती है, अगर आपने उसी दिन या उससे एक दिन पहले भी अगर आपने ब्लीचिंग वगैरह करवाई होगी तो आपको मालूम होगा कि साबुन वगैरह आप नहीं लगवा सकते। एंड अगर आपने हल्दी लगा ली गलती से तो आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा रेड हो सकती है, मतलब आपकी स्किन पे रेडनेस आ सकती है, रैशेज़ हो सकते हैं, इची बम्प्स वगैरह काफ़ी कुछ आ सकते हैं। आप हल्दी इतना ज़्यादा इंजॉय नहीं कर पाएंगे। ये चीज़ मेरे साथ ऑलरेडी हो चुकी है। मैं अपनी हल्दी में बहुत ज़्यादा हल्दी नहीं लगवा पाई। इस वजह से मैं आप लोगों को रेकमेंड करूँगी कि अगर आप ब्लीचिंग, डिटैनिंग वगैरह अगर आप करवाना चाहते हैं तो आप प्लीज़ 2-3 दिन पहले करवाना। एंड आप मेक श्योर करें कि आपकी वैक्सिंग और डिटैनिंग के बीच में एक दिन का गैप हो एंड आप डिटैनिंग बॉडी वैक्सिंग करने के बाद ही करें, क्योंकि डिटैनिंग से ऐसा होता है कि आपके जो छोटे छोटे बाल रहते हैं डी कलर हो जाते हैं, पता ही नहीं लगता कि कहाँ पे है, तो पार्लर वाले को पता नहीं लगता एंड वो आपकी वैक्सिंग इतने अच्छे से नहीं कर पाते। इसीलिए आप मेक श्योर करें कि आप पहले बॉडी वैक्सिंग करवाएं एंड उसके अगले दिन आप डिटैनिंग करवाएं। That's all for today's video. अगर आप इंगेज्ड हैं तो congratulations to both of you and wish you all the good luck for the rest of your life. And अगर आपकी ऑलरेडी शादी हो चुकी है एंड आप न्यूली मैरिड हैं तो प्लीज़ आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करना कि आप लोगों के साथ इनमें से कौन सी गलती हो गई थी। Thank you so much for watching.